खालिद कभी मेरा स्टूडेंट हुआ करता था अब शायद उसे लगता है कि अपने पीचर से आगे निकल गया है हलो एवर्ण गाईज कैसो आप सब दोस्तो आज हम बात करेंगे फिल्म वॉर के चार दिनों के टोटल बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में दोस्तो जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि फिल्म वॉर्ण ने अपने पहले दिन पर हिंदी में 51.60 करोड का कलेक्शन किया था तो वहीं साउथ इंडिया में 1.75 करोड का कलेक्शन किया था इस film ने All Over India में अपने पहले जिन पर 53.35 करोड का कलेक्शन किया था जो किसी भी Bollywood फिल्म के लिए एक record है दोस्तो इस film ने हिंदी में अपने दूसरे दिन पर 23.10 करोड का कलेक्शन किया था वहीं South India में अपने दूसरे दिन पर 1.25 करोड का कलेक्शन किया था अपने तीसरे दिन पर इस film ने हिंदी में 21.30 करोड का कलेक्शन किया तो वहीं South India में 1.15 करोड का कलेक्शन किया तो इस तरीके से इस film ने 3 दिनों में All India में 100 करोड का कलेक्शन कर लिया है और यह फिल्म ऐसा करने वाली यसराज फिल्म की पाँचवी फिल्म बन गई है और ठगस ओफ हिंदोस्तान जैसी फिल्म में कर चुकी है दोस्तो अगर बात करें फिल्म के चोथे दिन के कलेक्शन की तो चोथे दिन की जो मॉर्निंग ओक्यूपैंसी की रिपोर्ट काफी अच्छी आ रही है दोस्तो इस फिल्म ने अपने चोथे दिन की मॉर्निंग ओक्योपेंसी में 55-60% के बीच में ओपनिंग डी है वहीं अगर आफ्टरनून की बात करें तो आफ्टरनून में यह फिल्म उतरा पिक अप नहीं कर पाई लेकिन इवनिंग के शोज आते आते इस फिल्म ने बहुती ज़्यादा पिक अप कर लिया है जिसे देख करके साथ तोर पर कहा जा सकता है कि यह फिल्म अपने चोथे दिन पर 32-34 करोड के बीच में करेक्शन कर रही है और इस तरीके से स्विल्म का चार दिनों का इंडिया का जो नेट टोटल हो जाता है वो होता है 132-134 करोड के बीच में तो दोस्तों गर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें और वाल्ड फिल्म से जुड़ी हुई जानकारियों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों जय हिंद